नमस्कार, मेरा नाम है आकांक्षा मिश्रा। संस्कृति आईएएस के places in news के एपिसोड 11 में आपका स्वागत है। रूस और यूक्रेन युद्ध के बाद वैश्विक मानचित्र पर एक बार युद्ध के बादल फिर से मंडरा रहे हैं। अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में Nagorno-Karabakh को लेकर विवाद एक बार फिर से तूल पकड़ रहा है। कुछ घाव ऐसे होते हैं जो समय के साथ भर जाते हैं, लेकिन कुछ घावों को भरने ही नहीं दिया जाता, बार-बार कुरेद दिया जाता है। कुछ ऐसा ही हाल है Nagorno-Karabakh का। विवाद सौ साल पुराना है, लेकिन समाधान का कोई भी नामो निशान नहीं है। आज हम क्या जानेंगे, तो आज हम बात करेंगे Nagorno-Karabakh के क्षेत्र की। विवाद की पृष्ठभूमि जानेंगे, विवाद का कारण जानेंगे और अभी विवाद क्यों चर्चे में है वो भी जानेंगे। इसके साथ साथ Nagorno-Karabakh क्षेत्र, अर्मेनिया, अजरबैजान की स्थिति जानेंगे। मानचित्र से उस एरिए को, उस क्षेत्र को पूरी तरीके से कवर करेंगे। तो आइए बिना किसी देरी किए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक छोटी सी सूचना है। सूचना क्या है देख लेते हैं। संस्कृति आईएएस लेकर आया है आपके लिए फाउंडेशन कोर्स। फाउंडेशन कोर्स का क्या मतलब हुआ कि इसमें प्रीलिम्स और मेंस दोनों की कक्षाएं शामिल होगी। ये कोर्स आपके लिए हाइब्रिड मोड पर उपलब्ध होगा, यानी ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों माध्यम में ये आपके लिए उपलब्ध होगा। कब से शुरू हो रहा है तो तीन अक्टूबर दोपहर तीन बजे से शुरू हो रहा है और सेंटर कहाँ है तो दिल्ली में है। आपके लिए देश के सर्वश्रेष्ठ शिक्षकों की टीम यहाँ पर उपस्थित होगी। अधिक जानकारी के लिए आप संस्कृति आईएएस के वेबसाइट पर संपर्क कर सकते हैं या दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। बढ़ते हैं और आगे और जान लेते हैं Nagorno-Karabakh जो अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच में विवाद का किस्सा बना हुआ है, आखिर इसमें इस बार क्या खबर आई है। उन्नीस सितंबर को अजरबैजान ने Nagorno-Karabakh के क्षेत्र पर मिलिट्री ऑपरेशन किया है। अजरबैजान का कहना है कि अर्मेनिया इस क्षेत्र पर आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम दे रहा है। जो Nagorno-Karabakh क्षेत्र में अर्मेनिया की सेना है वो आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम दे रही है और उसके विरोध में ही अजरबैजान ने ये मिलिट्री ऑपरेशन किया है। हालांकि विवाद अब शांति की वार्ता की तरफ बढ़ रहा है। रूस ने हस्तक्षेप किया है और येवलाख रीजन में शांति वार्ता इक्कीस सितंबर को हुई है। अगर येवलाख रीजन को हम देखें तो ये बाकू से लगभग दो सौ किलोमीटर दूर एक क्षेत्र है जहां पर शांति वार्ता की बातें चल रही हैं। ये पहली बार नहीं है कि अजरबैजान ने इस क्षेत्र पर आक्रमण किया हो या विस्फोट की घटना यहाँ पर देखी गई है। रिपोर्टों की माने तो इस जो विस्फोट की घटना हुई है, मिलिट्री ऑपरेशन जो हुआ है, उसमें बत्तीस लोगों की मौत हुई है और दो सौ लोग लगभग घायल हो गए हैं। अगर हम बात करें Nagorno-Karabakh रीजन की तो ये आपको दिखेगा अजरबैजान के क्षेत्र में।
अगर हम बात करें अर्मेनिया की तो अर्मेनिया में कुल कितने लोग निवास करते हैं? तो 2021 के आंकड़ों के अनुसार लगभग 27 लाख लोग अर्मेनिया में निवास करते हैं। वहीं अजरबैजान की बात करें तो एक करोड़ लगभग आबादी किसकी है? तो अजरबैजान की है। अर्मेनिया की बात करें तो यहाँ पर जो 90 फ़ीसदी लोग रहते हैं वो ईसाई समुदाय से संबंधित हैं, जबकि अगर हम बात करें अजरबैजान की तो यहाँ की 97 फ़ीसदी जो आबादी है वो इस्लाम धर्म का पालन करती है। हालाँकि दोनों देश जो है वो अपने आधिकारिक धर्म के रूप में इस्लाम या ईसाई को घोषित नहीं करते, वो लोकतांत्रिक है ऐसा दावा करते हैं। दोनों के बीच में एक क्षेत्र है Nagorno-Karabakh का क्षेत्र। अगर हम इसे विश्व मानचित्र में देखें तो आपको दिख जाएगा कि अर्मेनिया और अजरबैजान का जो क्षेत्र है वो एक तरफ पूर्व की तरफ से कैस्पियन सी से, वहीं पश्चिम की तरफ से ये ब्लैक सी से सीमा साझा करते हुए नजर आता है। अगर बात करें हम Nagorno-Karabakh की तो यहाँ पर वर्तमान में जो है वो अर्मेनियाई अलगाववादी सरकार है, यहाँ यहाँ की मतलब स्थानीय सरकार यहाँ पर रूल कर रही है। लेकिन इसको बैक सपोर्ट कौन दे रहा है? तो अर्मेनिया की सरकार इसे बैक सपोर्ट दे रही है। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो Nagorno-Karabakh का क्षेत्र है वो अजरबैजान का है ऐसा माना जाता है। यूएसए, रशिया चाहे अन्य देश हो, वो Nagorno-Karabakh रीजन को किसका हिस्सा बताती है? अजरबैजान का हिस्सा बताती है। जबकि Nagorno-Karabakh के रीजन की दिलचस्प बात यह है कि Nagorno-Karabakh रीजन में जो लोग रहते हैं अधिकतर अधिकतर लोग जो हैं वो ईसाई समुदाय से संबंधित है, यानी अर्मेनियाई मूल के लोग हैं, इसलिए इनकी सांस्कृतिक जुड़ाव जो है वो अर्मेनिया के साथ है और वो शुरू से अर्मेनिया के साथ ही जाना चाहते हैं। लेकिन अजरबैजान इस बात को नहीं मानता और इसलिए ये क्षेत्र विवाद में बना हुआ है। अगर विवाद की पृष्ठभूमि को देखें तो जो अर्मे अजरबैजान, अर्मेनिया और जॉर्जिया का क्षेत्र है वो पहले किसके अंतर्गत आता था? तो Trans Caucasus Democratic Republic Federation के अंतर्गत आता था, आता है। यानी ये बात कर रहे हैं बहुत पुराने समय के इतिहास की बात करें तो ये तीन देश अलग नहीं हुआ करते थे, बल्कि ये देश Trans Caucasus Democratic Republic Federation के अंतर्गत आते थे, यानी अर्मेनिया और अजरबैजान जो होते थे वो एक देश हुआ करते थे। बाद में जब अर्मेनिया पर ऑटोमन साम्राज्य का, यानी अगर प्रथम विश्व युद्ध के पहले का सीन देखें तो अर्मेनिया पर किसका शासन था? तो ऑटोमन साम्राज्य का शासन था। ये ऑटोमन साम्राज्य के हिस्से में आया करता था। वहीं अजरबैजान की अगर हिस्ट्री की बात करें तो इस पर पर्शिया, रशिया और ऑटोमन साम्राज्य को लेकर विवाद था और अंतिम तौर पर अगर देखें 1800 के दशक में कुछ हिस्से पर रशिया का नियंत्रण था, जबकि कुछ हिस्से पर पर्शिया का नियंत्रण था।
वहीं स्थिति एक ऐसी होती है कि जब 1918 के दौरान प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हो जाता है, ऑटोमन साम्राज्य कमजोर हो जाता है, उस समय ये देश जो अर्मेनिया है, अजरबैजान है, इन्होंने अपने स्वतंत्र अस्तित्व की मांग करनी शुरू कर दी। वहीं अगर देखें तो उसी समय बोल्शेविक क्रांति चल रही थी, सोवियत संघ बना। सोवियत संघ जो बना उसके अंतर्गत दोनों जो अर्मेनिया है और अजरबैजान जो है दोनों ही सोवियत संघ का हिस्सा बन गए। ये किस दौर की बात है? तो 1922 के समय की बात है, जब अजरबैजान और अर्मेनिया दोनों ही किसका हिस्सा बन चुके थे? तो सोवियत संघ का हिस्सा बन गए थे। सोवियत संघ इतनी मजबूत थी, देखिए का, Nagorno-Karabakh का जो विवाद है वो 1922 के दशक से ही शुरू हो चुका था, लेकिन सोवियत संघ उस समय इतनी मजबूत थी कि Nagorno-Karabakh विवाद जो है वो उभर कर सामने नहीं आ पाया था। आगे बात चले और 70 साल आगे बढ़कर देखें तो जब सोवियत संघ कमजोर पड़ने लगा, ये बात है 1988 के समय, 1988 के समय जब सोवियत संघ कमजोर होने लगा था, उस दौरान जो है वो Nagorno-Karabakh की विधायिका ने अर्मेनिया मूल के साथ, अर्मेनिया देश के साथ जुड़ने के लिए प्रस्ताव पारित कर दिया था। अब Nagorno-Karabakh किसके साथ जुड़ना चाह रहा था? तो अर्मेनिया के साथ जुड़ना चाहता था, लेकिन अजरबैजान ऐसा नहीं चाहता था। सोवियत संघ ने भी जो Nagorno-Karabakh का क्षेत्र है उसको किसका, किसके अधीन कर दिया? सोवियत संघ ने भी अजरबैजान के ही हिस्से में Nagorno-Karabakh का क्षेत्र बताया था, ये जानते हुए कि वहाँ के जो लोग हैं वो अर्मेनियाई मूल के हैं। तो 1988 के समय में क्या हुआ था, Nagorno-Karabakh के लिए अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच में भीषण युद्ध देखने को मिला था, जो प्रथम Nagorno-Karabakh युद्ध के नाम से जाना जाता है। आगे चलकर जब 1991 में सोवियत संघ टूट गया, सो, सोवियत संघ का विघटन हो गया, 15 हिस्सों में टूट गया। कौन-कौन से 15 हिस्से थे? तो ये आपको दिख जाएगा, 3 बाल्टिक नेशन दिखाई देंगे। इसमें कौन-कौन से नेशन हैं? तो एस्टोनिया है, लातविया है और लिथुआनिया है, ये बाल्टिक नेशन है। वहीं यहाँ अगर देखेंगे तो आपको बेलारूस, यूक्रेन और मोल्डोवा दिखाई देगा। ये अगर हम बात करें तो Middle East, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Uzbekistan वाला क्षेत्र दिखाई देगा। ये जो बड़ा हिस्सा है वो रशिया का था और ये जो हिस्सा है नीचे आपको देखने को मिल रहा होगा, ये है अजरबैजान, ये है अर्मेनिया और ये है जॉर्जिया। ये तीनों देश यहाँ पर क्या हो गए थे? तो स्वतंत्र हो गए थे। और जैसे ही स्वतंत्र हुए, Nagorno-Karabakh के लिए के लिए विवाद बहुत ज़्यादा तेज हो गया और उन्नीस सौ बयानवे से लेकर उन्नीस के बीच में इनके बीच में युद्ध देखने को मिला, जिसमें लगभग तीस हज़ार लोगों की जान गई और लाखों लोग घायल हो गए। लेकिन विवाद कब थमा? जब रशिया ने वापस से मध्यस्थता की। इस पर अर्मेनिया जो सरकार थी उसकी जीत हुई थी और Nagorno-Karabakh का बहुत सारा जो क्षेत्र है वो अर्मेनिया के हिस्से में चला गया था। शांति वार्ता हुई, सीज फायर लाइन खींची गई, लेकिन विवाद यहाँ तक थमा नहीं। विवाद आगे और बढ़ा और बात गई उन 2016 की थी। 2016 में फोर डेज वॉर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो फोर डेज वॉर हुआ किसके किसके बीच में? अर्मेनिया के बीच में और अजरबैजान के बीच में। वापस से शांति वार्ता हुई, सीज फायर लाइन खींचा गया, लेकिन वापस उल्लंघन कब हुआ? तो 2020 में वापस इसका उल्लंघन होता है। और ये जो 17 सितंबर से लेकर 8 नवंबर तक, मतलब दो महीना लगातार युद्ध चला और इस युद्ध में अजरबैजान ने अर्मेनिया के खिलाफ बहुत सारे ड्रोन्स मिसाइल के माध्यम से Nagorno-Karabakh में बहुत बड़ा विस्फोट किया। यहाँ पे भी बहुत जान माल की हानि देखने को मिली थी। इस पर 2020 का जो युद्ध था, युद्ध इसलिए भी भीषण हो गया क्योंकि अजरबैजान के साथ इस बार तुर्की भी था जो लगातार अजरबैजान को आर्म्स की सप्लाई कर रहा था। ये विवाद चला सितंबर से लेकर नवंबर तक और उसके बाद रशिया ने वापस हस्तक्षेप किया और वापस से जो सीज फायर लाइन खींच दी गई थी। 2020 के समय पर विवाद जब बढ़ा था तो शूशा करके यहाँ पे आपको एक सिटी दिखाई देगी जो पूरी तरीके से लगभग ध्वस्त हो गया था। फिर क्या किया, रशिया की सरकार ने इन दोनों के बीच में मध्यस्थता की, शांति वार्ता हुई, सीज फायर लाइन खींचा गया और साथ में ही आपको यहाँ पे लाचेन कॉरिडोर दिखाई देगा। लाचेन कॉरिडोर क्या है? तो ये Nagorno-Karabakh रीजन को जोड़ देता है किसके साथ? तो अर्मेनिया से जोड़ता हुआ नजर आता है। ये एक सड़क मार्ग है जहां पर आपको अब रशिया की पीस कीपिंग फोर्स अब यहाँ पर तैनात दिखाई देगी। और इस कॉरिडोर के माध्यम से क्या किया गया, तो शांति स्थापित करने की कोशिश की गई, लेकिन विवाद अब भी नहीं थमा। ये नवंबर की बात थी, नवंबर में ख़त्म हुआ था और दिसंबर 2022 में वापस विवाद शुरू हो गया क्योंकि अजरबैजान का ये कहना था कि लाचीन कॉरिडोर से जो अर्मेनिया है वो आर्म्स की सप्लाई कर रहा है और लगातार जो Nagorno-Karabakh का क्षेत्र है वहाँ पर आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम दे रहा है। तो ये चर्चा चलते रहता है और आज भी अभी भी जो Nagorno-Karabakh न्यूज़ में आया है वो इसलिए आया है क्योंकि अजरबैजान ने अर्मेनिया पर आरोप लगाया है कि अर्मेनिया की सेना Nagorno-Karabakh पर क्या कर रही है, तो आतंकवादी गतिविधियों को अंजाम दे रही है। और जब तक आतंकवादी गतिविधियां Nagorno-Karabakh के रीजन में नहीं रुकेगी तब तक अजरबैजान मिलिट्री ऑपरेशन करना बंद नहीं करेगी। इससे सबसे ज़्यादा जो परेशानी होती है वो Nagorno-Karabakh में रहने वाले लोगों को होती है, जो हैं तो अर्मेनियाई मूल की और जिनको रहना पड़ रहा है ज़बरदस्ती इनके साथ, अज़रबैजान के साथ, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मान्यता ये कहती है, जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो मान्यता प्राप्त है नागोर्नो-काराबाख के क्षेत्र को, वो किसके लिए है? अज़रबैजान के पक्ष में है। और अधिकतर जो मुस्लिम इस्लाम धर्म अपनाने वाली कंट्रीज़ है वो अज़रबैजान के सपोर्ट में आ जाती है। तो ये पूरा है मामला। अगर मानचित्र की तरफ चलें तो देख लेते हैं अज़रबैजान कहाँ पर अवस्थित है। अज़रबैजान की अवस्थिति की बात करें तो ये आपको दिखाई देगा कैस्पियन सागर के तट पर। देखिए, अज़रबैजान और अर्मेनिया दोनों ही लैंडलॉक कंट्री है। लैंडलॉक कंट्री का मतलब क्या हुआ कि इनकी कोई सीमा समुद्र से नहीं लगती है या समुद्र की तरफ जाने का कोई रास्ता नहीं खुलता। अब आप पूछेंगे कि अभी तो आपने बताया कि अज़रबैजान जो है वो कैस्पियन सागर के तट पर पड़ती है, तो कैस्पियन सागर का अगर आप लोकेशन देखेंगे तो कैस्पियन सागर खुद लैंडलॉक है और कैस्पियन सागर एक अंतर्देशीय झील है, सागर नहीं है। इसका नाम कैस्पियन सागर है लेकिन ये अंतर्देशीय झील है। अंतर्देशीय झील क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये बहुत पतले सकरे स्रोत के माध्यम से समुद्र से जुड़ती है। कौन-कौन से दो स्रोत स्रोत हैं? तो कुरा नदी आपको दिखाई देगी, जिसकी बात हम आगे करेंगे। इसके साथ-साथ रशिया की वोल्गा नदी है, जिसके माध्यम से ये किससे जुड़ती है? तो अजोव सागर से जुड़ती है, बाल्टिक सागर से जुड़ते हुई नजर आती है। तो अजरबैजान जो कौन कैसी कंट्री है? तो लैंडलॉक कंट्री है, जो समुद्र की तरफ नहीं खुलती है। अर्मेनिया भी इसके साथ साथ क्या है? तो लैंडलॉक कंट्री है। अगर अजरबैजान के उत्तर में देखें तो आपको क्या दिखाई देगा? रशिया दिखाई देगा। वहीं हम उत्तर पश्चिम की बात करें तो जॉर्जिया सीमा साझा करते हुए दिखाई देगी। वहीं पश्चिम की बात करें तो अर्मेनिया सीमा साझा करती हुई दिखाई देगी। और आपको यहाँ पे एक दिखेगा नखीशेवान का लोकेशन। नखीशेवान भी किसका हिस्सा है? तो अजरबैजान एक्सक्लेव का हिस्सा है। एक्सक्लेव का मतलब क्या हुआ कि वह भाग जो मुख्य भूमि से ना लगा हो लेकिन अन्य देशों से सीमा साझा करता हुआ नजर आता है। जैसी स्थिति पाकिस्तान और बांग्लादेश की हुई थी, जब वे साथ में हुआ करते थे तो बीच में कौन था? भारत देश की अवस्थिति थी और इस तरफ आपका पाकिस्तान था और इस तरफ क्या था? बांग्लादेश था। तो उस समय वो पाकिस्तान का एक्सक्लेव था जब तक बांग्लादेश आज़ाद नहीं हुआ था। वैसे स्थिति किसकी है अभी? अजरबैजान की है। तो ये पार्ट जो नखीचेवान का क्षेत्र है वो एक्सक्लेव है, जो मेन लैंड से नहीं लगता लेकिन दूसरे देशों से सीमा साझा करता हुआ नजर आता है। तो हमने बात की थी उत्तर में रशिया से सीमा साझा करता है, उत्तर पश्चिम में जॉर्जिया से, पश्चिम में सीमा साझा करता है आर्मेनिया से, और दक्षिण पश्चिम से बात करें तो आपको ईरान दिख जाएगा या दक्षिण में आपको ईरान दिख जाएगा। और साथ में ये किससे सीमा साझा करता है? तो तुर्की से भी सीमा साझा करता है।
वहीं आपको पूर्व में क्या दिखाई देगा तो कैस्पियन सी की अवस्थिति दिखाई देगी। ठीक है, इतनी बातें हमें करनी है। इसकी राजधानी कौन सी है तो राजधानी है बाकू, और बाकू राजधानी होने के साथ साथ जो अजरबैजान का है वो सबसे बड़ा शहर भी है। देखिए अजरबैजान वह देश है जहाँ पे सबसे पहले यांत्रिक रूप से तेल के कुएं की खुदाई की गई थी। ये जो क्षेत्र है अजरबैजान का क्षेत्र है वो ऑयल, गैस ये सब के लिए यहाँ पर प्रचुर भंडार मिलेगा, इसलिए इस पर निर्भरता अन्य देशों की बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये भू राजनीतिक लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। वहीं कैस्पियन सी की बात करें, देखिए बहुत सारे लोग ट्रिक से याद करना पसंद करते हैं कि कौन-कौन से क्षेत्र लगे हैं वो याद करते हैं, लेकिन जब एग्जाम का प्रेशर होता है वहाँ पे के से किर्गिस्तान है कि कजाकिस्तान है ये अंदाज़ा नहीं लगता है। तो मैं ये आपसे आग्रह करूँगी कि ये ट्रिक वाले मैथड अवॉइड करने चाहिए और याद करने की, विजुअलाइज करने की कोशिश करनी चाहिए कि कैस्पियन सागर के इर्द गिर्द कौन से लोकेशन मौजूद है। तो कैस्पियन सागर को देखा जाए तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे उत्तर पूर्व में कजाकिस्तान का लोकेशन दिखाई देगा, पूरा उत्तर ही बात करें तो कजाकिस्तान आपको दिखाई देगा। वहीं पूर्व में आपको तुर्कमेनिस्तान दिखाई देगा, दक्षिण की बात करें तो आपको ईरान दिखाई देगा, पश्चिम की बात करें तो आपको अजरबैजान दिखाई देगा और इसी के तट पर दिखाई देगा आपको बाकू। और वहीं पूर्व की ही बात करें, पश्चिम की ही बात करें तो आपको दिखाई देगा रशिया। तो इतने देश कौन-कौन से, अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चले तो कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ईरान, अजरबैजान और रशिया कैस्पियन सी से सीमा साझा करते हुए नजर आते हैं। देखिए अजरबैजान जो है वो ब्लैक सी से सीमा साझा नहीं करता है, जॉर्जिया जो है वो ब्लैक सी से सीमा साझा करता है, लेकिन अजरबैजान ब्लैक सी से सीमा साझा नहीं करता है। यही तो रीज़न है कि ये लैंडलॉक कंट्री है। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं किसकी, अजरबैजान किसकी किसकी बात की हमने देख ले, तो हमने यहाँ पे बात की रशिया की, फिर हमने यहाँ बात की जॉर्जिया की, यहाँ हमने बात की अर्मेनिया की, उससे नीचे हमने ये देखा, हमने यहाँ पे अजरबैजानी एक्सक्लेव था, उसके बाद आपने नीचे बात की किसकी, ईरान की। तो इतना सीमा साझा करते हुए नजर आएंगे। वहीं कैस्पियन सी को देखें तो रशिया तो देख ही लिया था, ऊपर कजाकिस्तान था, इस तरफ कौन सा था तो तुर्कमेनिस्तान था, नीचे क्या था ईरान था, और पश्चिम की बात करें तो अजरबैजान सीमा साझा करते हुए नजर आ रहे थे। इतनी बातें हमने कर ली। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं अर्मेनिया। अर्मेनिया का जो कैपिटल है वो येरेवन है। येरेवन कैपिटल होने के साथ साथ यहाँ की सबसे बड़ी सिटी भी है। बाकू किसकी राजधानी थी तो अजरबैजान की राजधानी थी, और अजरबैजान की राजधानी होने के साथ साथ ये सबसे बड़ी सिटी भी थी। उसके साथ साथ ये येरेवन जो है वो अर्मेनिया की राजधानी भी है और सबसे बड़ी सिटी भी है। अगर इसकी लोकेशन देखें हम इससे कौन कौन सीमा साझा करते हुए नजर आता है? तो पूर्व की बात करें तो आपको दिखाई देगा अजरबैजान, दक्षिण की बात करें तो आपको दिख जाएगा ईरान, पश्चिम की बात करें तो ये तुर्की से सीमा साझा करता हुआ नजर आएगा, वहीं हम उत्तर की बात करें तो ये जॉर्जिया से सीमा साझा करता नजर आएगा। अजरबैजान की तरह अर्मेनिया भी जो क्या है तो एक लैंडलॉक स्थलबद्ध क्षेत्र है। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं। देखिए जो अर्मेनिया था वो कैस्पियन सी से भी सीमा साझा नहीं कर रहा है और ब्लैक सी से भी सीमा साझा नहीं कर रहा है, ये बातें आपको याद रखनी है। बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं कॉकेसस पर्वत जो है वो कहाँ है। जो Nagorno-Karabakh का क्षेत्र है वो दक्षिणी कॉकेसस रीजन में ही पड़ता है। किनके किनके बीच अवस्थित है? तो अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच अवस्थित है। अंतर्राष्ट्रीय रूप से किसका है? अजरबैजान का है, लेकिन वहाँ कौन लोग रहते हैं? तो अर्मेनियाई मूल के लोग निवास करते हैं। ये सारी चीज़ें याद रखनी है। तो कॉकेसस पर्वत की बात कर रहे हैं। कॉकेसस पर्वत जो है वो किनके किनके बीच में पड़ता है? तो एशिया और यूरोप को अलग करने का काम कौन कर रहा है? तो कॉकेसस पर्वत कर रहा है। कॉकेसस को हम देखें तो आपको पूर्व में दिख जाएगा कैस्पियन सागर, वहीं पश्चिम की बात करें तो आपको दिख जाएगा ब्लैक सी। देखिए ऊपर के हिस्से को क्या कहा जाता है? तो ग्रेटर कॉकेसस कहा जाता है। वहीं दक्षिण के हिस्से की बात करें तो आपको लेसर कॉकेसस दिखाई देगा। कॉकेसस पर्वत किन देशों के आसपास आपको दिखाई देगा? तो रशिया भी दिखाई देगा, जॉर्जिया दिखाई देगा, अर्मेनिया दिखाई देगा और अजरबैजान दिखाई देगा। जो जॉर्जिया, अर्मेनिया और अजरबैजान है उन्हें क्या कहा जाता है? तो ट्रांस कॉकेसस कंट्री कहा जाता है। और जो Nagorno-Karabakh का रीजन भी है वो ट्रांस कॉकेसस रीजन में ही पड़ता है। देखिए जो ग्रेटर कॉकेसस है और लेसर कॉकेसस है, इनको जोड़ती है एक पर्वत श्रृंखला, उसका नाम क्या है वो देख लेते हैं। उसे क्या कहा जाता है? तो लिखी पर्वत कहा जाता है। ये कहाँ पर है? तो जॉर्जिया में अवस्थित है। और किन दो पर्वतों को जोड़ने का काम कर रही है? तो ग्रेटर कॉकेसस को जोड़ने का काम कर रही है किससे? तो लेसर कॉकेसस से जोड़ने का काम कर रही है। इतनी बातें जाने देख लेते हैं कि देखिए ग्रेटर जो कॉकेसस है उसकी जो सबसे ऊंची चोटी जो है वो है यूरोप की भी सबसे ऊंची चोटी है, वो कौन सी है? तो अल्ब्रूज माउंटेन है। क्या नाम है इसका? ध्यान दीजिएगा, अल्ब्रूज है, लास्ट में एस है। अल्ब्रूज के साथ कंफ्यूज मत कीजिएगा। अल्ब्रूज पर्वत जो है, ये बात की किसकी? अल्ब्रूज चोटी की बात की है जो कॉकेसस की सबसे ऊंची चोटी है। लेकिन अल्ब्रूज जो माउंटेन है वो कहाँ पड़ता है? तो ईरान के उत्तर में पड़ता है। ये लास्ट में जेड है, उसमें लास्ट में एस है, वो चोटी है, ये पर्वत है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं करना है। तो इतनी बातें याद रखनी थी। कॉकेसस पर्वत जो है वो कहाँ पर अवस्थित है? तो एशिया और यूरोप के बीच में अवस्थित है। इसके पूर्व में क्या दिखाई दिखाई देगा? तो कैस्पियन सागर दिखाई देगा और पश्चिम में आपको क्या दिखाई देगा? तो काला सागर दिखाई देगा। इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिए। ऊपर आपको दिखाई देगा ग्रेट कॉकेसस का रीजन, जबकि नीचे आपको दिखाई देगा लेसर कॉकेसस का रीजन। और जो बीच में पहाड़ी इन दोनों ग्रेट कॉकेसस और लेसर कॉकेसस को जोड़ती है, उसका नाम क्या है? तो लिखी है। तो इतनी बात हमने कर ली है। बढ़ते हैं आगे और बात कर लेते हैं सेवन झील की। सेवन झील कहाँ अवस्थित है? तो सेवन झील जो है वो अर्मेनिया में अवस्थित है। सेवन झील जो है वो कॉकेसस रीजन की सबसे बड़ी झील है और साथ ही में अर्मेनिया की भी सबसे बड़ी झील है। आगे चलते हैं और बात कर लेते हैं किसकी। दो रिवर यहाँ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, अरस और कुरा। कुरा रिवर जो है उसी की ट्रिब्यूटरी है, यानी सहायक नदी है कौन सी? अरस। अरस कहाँ कहाँ से होकर गुजरती है ये देख लेते हैं। अरस जो है वो अर्जुरूम से निकलती है, ये कहाँ पे है? टर्की में है। यहाँ से निकलती है और कहाँ जाती है? टर्की से गुजरते हुए कहाँ जाती है? अर्मेनिया में जाती है और टर्की और अर्मेनिया के बीच में ये प्राकृतिक सीमा बनाने का काम करती है। आगे बढ़ती है और ये गुजरती है अजरबैजान और ईरान से। याद रखिएगा ये अर्मेनिया और ईरान के बीच में भी, अर्मेनिया और ईरान के बीच में भी और अजरबैजान और ईरान के बीच में भी प्राकृतिक सीमा बनाती है। मैंने क्या-क्या बात की है? अर्जुरूम से निकल रही है, ये टर्की के सिटी से निकल रही है। किन किन देशों के बीच में प्राकृतिक सीमा बना रही है? तो टर्की और अर्मेनिया के बीच में प्राकृतिक सीमा बना रही है और साथ ही अर्मेनिया और ईरान के साथ और अजरबैजान और ईरान के साथ ये सीमा बनाते हुए आगे बढ़ती है और किससे मिल जाती है? तो कुरा रिवर में इसका माउथ है, यानी निकास कहाँ होता है? तो कुरा रिवर में होता है और कुरा रिवर इससे मिलकर कहाँ गिर जाती है? तो कैस्पियन सी में गिर जाती है। मैंने बात की किसकी? कैस्पियन सी की बात की थी कि कैस्पियन सी जो है वो अंतर्देशीय जल निकाय है, जिन्हें जल कहाँ से प्राप्त होता है? तो वोल्गा और कुरा से प्राप्त होता है। तो यही कुरा रिवर है जो किसके, किसे जल देने का काम कर रही है? तो कैस्पियन सी को जल देने का काम क्या कर रही है? कुरा रिवर कर रही है। अब कुरा कहाँ कहाँ से पास होती है? तो कुरा पास होती है टर्की से तो पास होती ही है, जॉर्जिया से पास होती है, फिर अजरबैजान से पास होती हुई कहाँ बढ़ती है? आगे बढ़ती है और कहाँ गिर जाती है? तो कैस्पियन सागर में ये गिर जाती है। आगे बात कर लेते हैं, देखिए अजरबैजान और अर्मेनिया दोनों ही जो है वो भारत के लिहाज से महत्वपूर्ण है। 2018 के समय, 2017 के समय भारत के उपराष्ट्रपति ने अर्मेनिया का दौरा किया था और अर्मेनिया से भी हमारे संबंध बेहतर हैं। अजरबैजान की बात करें तो आपको I N S T C यानी international north south transport corridor दिखाई देगा, जो कहाँ से निकलता है? तो इंडिया के मुंबई पोर्ट से निकलता हुआ बंदर अब्बास यानी ईरान से गुजरता हुआ, अजरबैजान से गुजरता हुआ, ये अस्त्राखान से रशिया का मास्को से गुजरता हुआ, सेंट पीटर्सबर्ग से गुजरता हुआ ये कहाँ पहुँचता है? तो भारत को मिडिल ईस्ट और यूरोप से कनेक्टिविटी प्रदान करने का काम किया जाता है। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि माल ढोने के उद्देश्य से और कई उद्देश्यों से ये बहुत अच्छा रूट हो जाता है कहाँ तक पहुँचने के लिए, यूरोप तक पहुँचने के लिए। तो हमारे लिए भारत के लिहाज से दोनों जो है अजरबैजान और अर्मेनिया महत्वपूर्ण हो जाते हैं।
तो आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं एक यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा 2023 में ही ये पूछा गया था, यानी इसी प्रारंभिक परीक्षा में एक प्रश्न पूछा गया है। देख लेते हैं प्रश्न क्या है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। युग्म कैसे है? प्रायः समाचार में उल्लेखित रहने वाले क्षेत्र, समाचार में होने का कारण पूछा गया है। प्रायः समाचार में रहने वाले क्षेत्र दिया गया है और समाचार में होने वाले कारण को सुमेलित करने की बात की गई है, ठीक है। तो ऑप्शन ए में क्या दिया हुआ है? उत्तरी कीबू और इटूरी जगह दी गई है और ये बोल रहा है कि अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में इसे लेकर युद्ध हुआ था। अब देख लेते हैं उत्तरी कीबू और इटूरी कहाँ पर है। तो देखिए ये जो है वो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है और कहाँ पर अवस्थित है? तो डीआरसी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक कॉन्गो का हिस्सा है। कहाँ पड़ता है? तो उत्तरी पूर्वी पार्ट में आपको पड़ता है इटूरी और नॉर्थ कीवू जो है वो कहाँ पड़ता है? तो डीआरसी के नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में मिलता है। यहाँ पर जातीय संघर्ष देखने को मिलता है, सशस्त्र विद्रोह देखने को मिलता है, सांप्रदायिक विद्रोह यहाँ पर देखने को मिलता है, इसलिए ये जो जगह है वो चर्चा में उस दौरान था। तो ये ऑप्शन में आपको क्या दिया था? अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में युद्ध, तो ये आपका क्या हो जाता है? गलत हो जाता है। सेकंड जो ऑप्शन दिया है वो दिया है Nagorno-Karabakh का क्षेत्र और दिया है मोजाम्बिक में उपप्लव दिया हुआ है। अभी हमने पढ़ा है जो का Nagorno-Karabakh का रीजन कहाँ पड़ता है, तो अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच में पड़ता है और दोनों को लेकर इस पर विवाद है, तो ये ऑप्शन भी आपका क्या हो जाता है, तो गलत हो जाता है। तीसरा जो ऑप्शन दिया हुआ है वो दिया है खेरसोन और जपोरीजिया का लोकेशन दिया हुआ है। कहाँ कह रहा है कि इजराइल और लेबनान के बीच में विवाद है। देख लेते हैं ये कहाँ पर है। देखिए जो खेरसोन और जपोरीजिया का लोकेशन है वो आपको यूक्रेन के दक्षिण में दिखाई देगा, जो अजोव सी और ब्लैक सी से सीमा साझा करता हुआ नजर आएगा। ये क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि रसिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा था, इसलिए ये दो क्षेत्र न्यूज़ में थे। तो आपके प्रश्न में क्या बोला था कि इजराइल और लेबनान के बीच में विवाद है, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत है। तो तीनों ऑप्शन गलत है, तो ऑप्शन क्या सही हो जाता है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही हो जाता है। ऐसे जो क्षेत्र होते हैं जो विवाद में रहते हैं, चर्चा में रहते हैं, वो यूपीएससी का फेवरेट जोन हो जाता है और वहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना बहुत बढ़ जाती है। अब आपको पीटी के लेवल पे कंसेप्ट को लेकर भी क्वेश्चन पूछ सकता है, उस जगह को लेकर भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो हमको कंसेप्ट लेवल पे भी बात करनी है और लोकेशन के लेवल पे भी, मानचित्र के भी लेवल पर बात करनी है। तो ये तो था यूपीएससी का प्रश्न। अब देखते हैं आपके लिए आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या कह रहा है कि पहला कथन कह रहा है कि अरास नदी पूर्वी तुर्की से निकलती है और कैस्पियन सागर में गिरती है, ये कह रहा है पहला स्टेटमेंट। दूसरा कथन क्या कह रहा है कि माउंट अरागाट्स ग्रेटर कॉकेसस का सबसे ऊंचा पर्वत है, तो ये दूसरा कथन कह रहा है। तीसरा कथन क्या कह रहा है, Nagorno-Karabakh का जो क्षेत्र है वो अज़रबैजान और आर्मेनिया के बीच में विवाद का प्रमुख कारण है। आपके प्रश्न क्या पूछा गया है, उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है ये पूछ रहा है। तो ए ऑप्शन दिया है केवल एक, केवल दो, केवल तीन और चौथा ऑप्शन है एक, दो और तीन। इसका उत्तर आपको कहाँ देना है तो कमेंट बॉक्स पर देना है। ये भी बताना है उत्तर क्यों गलत है, अगर इसमें से कोई कथन है तो आपको इसका कारण भी बताना है कि ये कथन गलत क्यों है। तो आज हमने बात की नागोर्नो-काराबाख की, पृष्ठभूमि देखी, अभी के विवाद की वजह देखी, उनकी लोकेशन देखी और वहाँ पे कौन-कौन से क्षेत्र महत्वपूर्ण हैं ये देखें। अगली बार अगली वीडियो में फिर आपको मिलेंगे एक नई जगह, कुछ नए तथ्यों के साथ और कुछ नई खबरों के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।